ओम साहिराम जी मैं रमा कटारिया दिली में रहती हूँ और बाबा की डिवोटी भी हूँ और बाबा की भजन सिंगर भी हूँ तो यह जो मैं अपना एक एक्सपीरियंस आप सब के साथ शेयर करने जा रही हूँ यह 1998 की बात है हम लोगोंने नया नया बाबा को मानना जानना शुरू किया था क्योंकि उससे पहले मैं मातरानी को बहुत मानती थी मानती आज भी हूं मातरानी को लेकिन अब मेरा जुकाव जो है वो बाबा की तरफ जादा है तो मेरी मदर वेरी फर्स टाइम जो है एक ग्रुप चारा था शेयर्डी तो मेरी मदर वेरी फर्स टाइम उस group के साथ Shirdi गई और जाने लगी तो उनको लगा कि ओ वो पीछे से मेरे husband मेरे बच्ची सब घर पे रहेंगे अकेले होंगे तो बावा को बूला कि मेरे बच्चे तुम्हारे हवाले करके जा रही हूँ और group के साथ में वो 6-7 दिन का group था trip था तो वो Shirdi चली गई एक दिन जैसे पहले तो द्वार का माई में पूरी पूरी रात हम लोग बैठा करते थे अब तो खेर दरशनों के बाद में शेजारती के बाद में द्वार का माई की गेट बंद कर देते हैं अंदर बैटने नहीं देते तो उस ट्रिप पे थी तो मेरी मदर द्वार का माई मे कम तो कोई मान नहीं सकता तो मदर को ऐसे लगा कि कुछ तो हुआ है मेरे बच्चों के साथ में गलत और मा क्योंकि द्वार का माई में बैठी हुई थी तो उन्होंने एकदम से बाबा से पहने प्रात्ना करनी श्रू कर दे कि मेरे बच्चों की तो मेरे बच्चों की जिम्मेदरी मैं तुम्हें बच्चों चाहिए वरना मेरा नाम से ही त्रावल इजंसी है उनकी तक然後 ब्रदर की गाड़ी किसी ने बुक करी कि हम लोगों ने गजरॉला जाना है गजरॉला यूपी में पड़ता है बड़ा नोटोरियस एरिया है थोड़ा सा मतलब गुंडा गर्दी के हिसाम से बड़ा जादा ही मशूर कह लेचे आप उसे तो ब्रदर के पास में गाड़ी बु अब क्योंकि बुकिंग ली जा चुकी है और कोई ड्राइवर फ्री नहीं है गाड़ी फ्री नहीं है नहीं तो कोई और गाड़ी कर देते तो सम्हाओ ब्रदर को जाना पड़ा है उसने कर चलो कोई बात नहीं गजरॉला तकी तो जाना है तो मैं फटा-फट इनको जानबुच करके उन लोगों ने ऐसा टाइम कर दिया कि अंधेरा हो गया और उनको बोला ब्रदर को कि चलो जी अब सर ये गाड़ी जो है इधर कच्चे रस्ते पे ले लो हमारा जो गाओं है जहां हमें जाना है वो इस कच्चे रस्ते से होते वे जाएगा बिल्कुल जार जंगल था और उस पीसे ब्रदर भी मतलब बाबा को मानता था तो वह भी बाबा का नाम लेते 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 जा रहा था तीन किलो मेटर के करीब जब वो उस कच्चे रस्ते पे आगे बढ़ चुकी थी गाड़ी तो उन लोगों ने देखा बास पास कोई ना गाड़ी आरी जारी है तो उन लोगों ने एक दम से जो थे वो देसी कटा जो था वो ब्रदर को लगाया और गाड़ी में से उसको उतार लिया और उसका वालेट वगरा सब ले लिया मॉबाइल ले लिया उसे रिंग पैनी हुई थी चेन पैनी हुई थी और अपना जो भी उसका जो भी उसके कान को छूता हुआ निकल गया तो बुलिट जो थी ब्रदर को छूते हुए निकल गई और ये वही टाइम था जिस टाइम पे मेरी मदर जो थी दौर का माई में बैटी थी और उन्हें अचानक से इंट्यूशन हुआ कि मेरे बच्चों के साथ में कुछ हुआ है और चार दिन के अंदर-अंदर हमें वो गाड़ी भी मिल गई वो लोग भी मिल गए पकड़े गए और सब कुछ ठीक ठाक हो गया और मेरी मदर जिस टाइम शिर्डी से वापस आई तो उस टाइम तक सब कुछ ठीक हो चुका था तो ये बाबा की किरपा है बाबा अपने बच् मेरे बाबा मेरे लिए मेरे नानू है तो हम घर में यह नहीं कहते है कि वो बाबा है वो मेरे लिए मेरे नानू है क्योंकि मेरी ममी ने उनके साथ में बाप बेटी का रिष्टा बनाया हुए है तो बाबा तो बहुत दयालू है बहुत सारे मेरे पास में भी एक्सपीरियंस है being a sign vision singer मेरे पास में लोग अपने अपने experiences share करते हैं मेरे साथ में तो ज़रूर time to time में आपके साथ में अपने experiences share करूँगी तो आईए मिल करके बाबा की जो प्यारे बच्चे हैं वो मिल के एक बड़ी मेरे साथ में चेकारा लगाएंगे बोले सकुरू साइनात माहराज की जय